नमस्कार दोस्तों मेरा नाम राज है फ्रम आरसीगी आज हम आपको V08 स्मार्ट वाच जिसमें SIM कार्ड यूज कर सकते हैं और fitness tracker devices होते हैं हम उसका review देखेंगे तो हम उसमें देखेंगे कि उसको कैसे चार्ज करना है उसमें कौन सी application इंस्टाल करनी है फोन में जिससे उसका date and time सब कुछ ठीक हो जाए और उसके features कैसे यूज करने हैं तो सबसे पहले हम V08 को unbox करेंगे इसके अंदर से एक smart watch मिलेगी एक charging cable होगी और एक user manual होगा इस user manual में watch से related सारी information है इसमें आपका facebook, whatsapp, sms, calls, आप phone को उठा भी सकते हैं, फोन को कर भी सकते हैं, fitness, tracking, बाकी सारे features हैं तो अभी आप देखेंगे कि ये smart watch बिल्कुल भी charge नहीं है तो इसको charge करने के लिए यहां से ये USB का plug होता है इसको आप यहां से निकालिए धीरे से आपको watch के साथ एक cable मिलेगी, जिस cable को आप यहां पे लगा सकते हैं और दूसी तरफ जो watch होती है, इसको आप अपने mobile adapter में लगा सकते हैं या आप laptop से charge कर सकते हैं, या USB extension कोई भी जगह हो जहां से USB power मिल सके, वहां से charge कर सकते हैं तो हम इसको USB laptop port से connect कर देते हैं, इसको charge होने में करीब 30 मिनिट लगेंगे जैसे ही थोड़ी charge हो जाएगी हम वापस आएगे, थोड़ी दिर पहले जो smart watch हमने charging पर लगाई थी, वो almost charge हो गई होगी चेक करते हैं इसमें दो button इस side है, यहां पे charging का point है आप इसको तीन से पांस second प्रेस करके रखेंगे तो यह चौन होना चालो हो जाएगी अगर आप देखेंगे तो इसमें अभी date 1118 लिखा हुआ है और time अभी 0000 था अगर bluetooth on होगा तो यह आपके near-rest mobile से connect करने की कोशिश करेगी इसमें बहुत सारे option है जिसको आप left और right swipe से check कर सकते हैं यह touch screen है इन में से एक आपको option में मिलेगा Bluetooth and QR code अभी देखें Bluetooth off है इसको हमें हमको on करना है अब हमें इसकी application डाउनलोड करनी है फोन पे तो फोन पे application का नाम जानने के लिए आप इसका QR code का button प्रेस करिए एक बार आएगा अब आपको अपने mobile में एक QR reader डाउनलोड करना है सबसे पहले जिससे की हम QR code को read कर सके हैं अगर आपके phone में install नहीं है आप Google Play Store में जाहिए यहाँ पे आप QR code scanner टाइप करिए बहुत सारे scanner आएगे जो सबसे छोटा वाला हो वो download कर लिजे क्योंकि सारे scanners almost QR code पढ़ सकते हैं तो मैंने already download किया हुआ है यह आपका camera on कर देगा अगर आप इस graph को इसके पीछे लेके जाएंगे तो आपको एक website का detail दिखाएगा आप इसकी open link में click करेंगे तो आपको सबसे पहले ये Chinese में दिखाएगा लेकिन यहाँ पे English version का link है इसको click करेंगे तो English में आ जाएगा अभी देखे इसमें आपको multiple applications दिख रही होंगी funrun, fundoo, fundoo position android version and bt notification android तो पहली application जो है हमारे smartwatch से related है जिसमें SIM card यूज होता है second application fundoo जो है वो भी smartwatch और smartband से related है लेकिन ये application जिसमें SIM card नहीं यूज होता है जिससे आप phone calls नहीं मिला सकते है लेकिन first application में आप phone calls और बागी सब यूज कर सकते हैं या तो आप application को यहाँ से download कर लीजे यह नहीं तो सबसे अच्छा option है कि आप google play store में जाईए यहाँ पे fun run type करिए 16mb की file है आप यहाँ से download कर सकते हैं accept यह आपको एक से देड़ मिनिट में पूरी file download हो जाएगी अब देखिए हमारे phone का time 222 pm है और हमारे watch का 004 pm है हो सकता है आपको screen थोड़ी सी blur दिख रही हो मैं कोशिश करता हूँ इसको clean करने का और focus करने का देखिए अब हम इसको open करेंगे और इसको connect करने की कोशिश करेंगे enter fun run okay अब देखिए अगर आपके phone में बहुत सारी application हो तो पूछेगा fun run application की accessibility के लिए आप इसको on कर दीजे allow कर दीजे अब हम इसको बंद कर देंगे और हम चेक करेंगे देखिए यह fun run का main menu है आप left में देखिए me है me में देखेंगे तो आपका नाम आपके daily का target पिछले दिनों मतलब yesterday से comparison और यह आपका सबसे अच्छा performance का record analysis यहाँ पे आपका sports data का analysis दिखाएगा इस जगे आपका report दिखाएगा और यहाँ से आप अपनी application की BT setting में जाके आप device को connect कर सकते हैं सबसे पहले Bluetooth को on करिए आपने watch का Bluetooth already on कर दिया था आप V8 को search करिए मेरे store में कई और watches हो सकती है तो यह watch V8 है तो हम V8 को search करेंगे आप यहाँ से भी कर सकते हैं सेम चीज़ search new device देखिए mobile phone उसने ढून लिया है आप इसमें जाहिए connect पर क्लिक करिए अब देखिए connecting हो रहा है यह देखिए connect हो गया हमने watch से phone को connect किया है ना कि इधर से उधर sync date and time connected अब आप अगर देखेंगे तो date and time already बदल चुका होगा यहां से देखते हैं find your watch it means that यह watch already connected है हम BT setting में जाते हैं फिर से date and time change नहीं हुआ है जबकि यह connect हो चुका है तो हम Bluetooth में दुबारा जाएंगे check करेंगे कि क्यों नहीं connect हुआ है disconnect यह देखे disconnect हो गया अब हम इसको दुबारा connect करने की कोशिश करेंगे connect इसके option में जाए sync date and time with remote device तो आप क्या करेंगे synced कर देंगे जैसे यहां पे sync लिखा हुआ आएगा इसका मतलब कि आपका date and time देखिए बदल गया है 225 आज की rate आ गई है टाइम आ गया है आप यहां से phone call भी कर सकते हैं लेकिन SIM card नहीं पड़ा है अभी इसलिए हम phone call नहीं कर सकते हैं लेकिन हम अपने phone के SMS चेक कर सकते हैं क्योंकि हमने already इसको Bluetooth से connect कर दिया है आप WhatsApp चेक कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको memory card चाहिए होगा इसके अंदर memory card पड़ता है और SIM card दोनों पड़ सकते हैं Twitter भी कर सकते हैं और website को browse भी कर सकते हैं देखिए मैं messaging पर जाता हूँ inbox में जाता हूँ देखिए inbox लोड हो रहा है यह Bluetooth का inbox है और आपके phone का inbox है मैंने Bluetooth का inbox open किया और कोई भी message को load कर सकता हूँ पड़ सकता हूँ ऐसे ही मैं अपने phone book को sync कर सकता हूँ देखिए phone book के detail आना चालू हो जाएंगे यह देखिए तो इस तरह से हम अपने smart watch को use कर सकते हैं इसमें और भी चीजे देखिए आपको remote connectivity है setting है image आप click कर सकते हैं लेकिन इसके लिए भी sim card की जरूत पड़ेगी आपको pedometer है देखिए sleep monitoring है sedinary reminder है जहाँ पे आप minute या एक घंटे आप अगर एक जिगे बैटे रहेंगे तो आपकी watch vibrate करना शुरू हो जाएगी बहुत सारे feature हैं आप एक एक करके feature इसके use कर सकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ sim card कैसे डाल सकते हैं सबसे पहले इसको power off करिए फिर आप इसको यहां से open कर सकते हैं जब आप open करेंगे तो इसमें देखेंगे कि यहां पे एक battery है 380 mAh की 3.7 volt की इस battery को धीरे से निका लिए अब आप इसमें देखिए एक sim card का slot है एक micro sd card का slot है तो अपना sim card इसमें डाल सकते हैं और micro sd card इसमें डाल सकते हैं जिससे की आपका phone call भी आ सकते हैं आप यहांसे phone भी कर सकते हैं और WhatsApp और बाकी सब चीजे भी आप use कर सकते हैं watch से सीधे लेकिन उसके लिए micro sim डालना पड़ेगा आपको यहां बैटरी निकालने की वज़े से सब कुछ reset भी हो गया होगा हम इसको फिर से लगाते हैं बिल्कुल simple है cover को बंद कर देते हैं और इसको फिर से switch on करते हैं जब switch on करेंगे तो फिर से जीरो जीरो हो जाएगा क्योंकि हमने battery हटा दी थी देखिए तो आपको इसको दुबारा Bluetooth से connect करना पड़ेगा अब Bluetooth में जाएए अपने आप connect हो गया यह इसका मतलब देखिए 229 डेट अपने आप बदल गई फिर से तो इस तरह हम अपने smart watch को use कर सकते हैं यह smart watch हमारे website में available है www.rceonline.in में वहां से आप इसको खरीज सकते हैं हम कहीं भी ship करेंगे आप जहां भी होंगे आपके पास आपको watch मिल जाएगी आपको अगर कोई question है तो आप वीडियो में नीचे लिखे हुए message में type कर दीजे हम आपको वहां पे तुरंत पुशिश करेंगे answer करने की आप हमारा YouTube चैनल subscribe करिए आपको बहुत सारे वीडियो बहुत सारे और help मिलेंगे watch से related जो आपको कहीं और शाहिदीन मिलें धन्यवाद जापको नेछा प्रुम्पमें कर değişंघ वीडियो जाप़ करिए C